और नबे में या 91 में एक घटना होती है मुंबई में क्रिकेट की पिच वांखेडे स्टेडियम की क्रिकेट की पिच को खुदा जाता है पाकिस्तान से मैच होनी है उसके कुछ दिन पहले शिवसेनिक वहां पहुंच जाते हैं और पिच की खुदाई करते हैं तो मैं काफी निराश था कि ये किस तरह की मराथी अस्मिता है और किस तरह की पॉलिटिक्स है कि आप क्रिकेट पिच पे जाके पिच की खुदाई करते हैं क्योंकि आप नहीं चाहते हैं कि पाकिस्तान मुंबई में आपको प्रदर्शन करना है यह आपका हक है लेकिन स्टेडियम में जाकर पिछ की खुदाई करना गलत है और तब थोड़ा यंग था आपकी तरह तो थोड़ा जस्बा भी था तो मैंने कहा चलिए इस पर ना केवल रिपोर्टिंग करेंगे पर ए इस नॉट महराष्ट नस्मिता यह कहीं उसमें बैठता नहीं तब हिंदुत्व तो थाई तब बाड़ा साइब ठाकरे धीरे धीरे माराथी असमिता से हिंदुत्व की तरफ जा रहे थे राम जन्मभूमी का महौल था उन्नी सो नभए एक्यानवे की बात है लेकिन मैंने आर्टिकल काफी चर्चित हुआ क्योंकि उस आर्टिकल को मराथी में महराष्ट टाइम्स ने ट्रांसलेट किया और होते होते यह हुआ कि बारसाइब ठाकरे की एक दिन बाद एक रैली थी पहले तो वो काले जंडे लेकर कुछ शिवसेनिक टाइमस अव इंडिया के ऑफिस पहुचके वो तो अपनी अपनी बात अपनी जगा है उसके बाद बारसाइब ठाकरे ने एक कहीं एक रैली में कहा कि ये राजदीब सर्देशाय जो है वो विंचु है विंचु विंचु यहने स्कॉर्पियन मराठी में स्कॉर्पियन हिंदी में क्या कहते हैं स्कॉर्पियन के लिए बिच्चु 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 राजदीब सर्देशाय बिच्चु है इसको खतम करना च साथ तो मैंने का ठीक है इन्होंने कह दिया राजदीव सर्थेसाइब बिच्चू है विंचू है जो भी है मैं वैसे काफी खुश था यार कि इतने बड़े निता मुझे रेक्टनाइज कर रहे हैं कि रैली में मेरा नाम ले रहे हैं तो मैं तो काफी खुश था लेकिन जब और ब्लैक फ्लैक्स मेरे ओफिस आये तो मैं डर भी गया क्योंकि शिवसेना की तब एक ठोक शाही की भी राजनीती दी कि वो पत्रकारों को मार सकते हैं कुछ भी हो सकता है तो डरा हुआ भी था लेकिन खुश भी था एक महीने के लिए मैं और बारा साहिब ठाकरे के तुमने जाने को बिलना चाहते क्या हुआ नई ने आप आईए उनको मुझे तो यहां तो शिवसेने काले जंडे दिखा रहे थे गाली गलोच कर रहे थे सोशल मीडिया नहीं था लेकिन फिर भी उनके जो भी कारिक्रम थे वहां मुझे अटेक कर रहे थे तो मैं बार ठाक फिर वो कहते हैं उनके कमरे में जाए कमरे में भी पूरा अंधेरा अंधेरे के दो मिनिट बाद सड़ली उजाला होता है और बाल ठाकरे वहां अपने औरेंज रोज में बियर के बियर का ग्लास था उनके हाथ में चीर्ज राजदिक उन्हें कहा चीर्ज आपने तो मुझे ए था थोड़ा डर गया था सर क्या तुमिह क्या डरने की बात है वो तो मैंने पब्लिक में कहा हुआ हुआ सर यहां राजदीप आयम पोलिटीशन आउटसाइड घर में आएं पॉलिटिकल कार्टुनिस्ट बड़ी अच्छी बात है यौर पॉलिटिकल कार्टुनिस्ट अब बाल ठाकरी की एक खासियत थी कि आज की तारीक में बहुत कम पॉलिटिशन है जो अगर बियर पिएंगे तो दुनिया को नहीं बताएंगे बाल ठाकरे ने कहा अल्वेस टेल दवर्ड कि यू हैड वाम बियर विद बाल ठाकरे और उसके 10-15 साल बाद मैंने उनके साथ एक प्रोग्राम टीवी के लिए किया उस प्रोग्राम में उसी दिन विरेंदर सहवाग ने 300 रन मुलतान में किये थे सुल्तान और मुलतान उनको कहा गया जब वो 300 रन हुआ मैं बाल ठाकरे के साथ बैठा था तो और ने का अरे 300 रन अगेंस पाकिस्तान वाइन लाओ तो मैंने तुरंत कैमरामेन को कहा यार कैमरा रोक दो अब हम लोग प्रा जो पीते हैं रम एन कोक और आपको कहेंगे की कोकाकोला पी रहे हैं मैं जब वाइन प्यूंगा दुनिया को पता चलना चाहिए में वाइन प्यूंगा तो मैंने का सर वाइन विल यूजा वाइन लिल्यू है वाइठ प्योर लाइठ अब आप सोचिए ये सब कैमरा पे हो आया आज की तारीक में कुछ नेता हमारे ऐसे हैं जो कई चीज़ परदे के पीछे करते हैं लेकिन दुनिया को नहीं दिखाना चाहते हैं बाल ठाकरे is what you saw is what you got और मेरी उनके साथ बहुत एक तरह से नोग जोग हुई और हमारी relationship up and down रही लेकिन I sensed in him कि यार था कुछ उसमें इतने साल अपनी party चलाना आसान नहीं होता है political देखे नेता नगरी में न हम अकसर नेताओं की नेताओं को criticize करते हैं लेकिन असली नेता बनना आसान नहीं है boss तो बाल ठाकरे is my story for the day क्योंकि जैसे मैंने का शुरुआत महीं से हुई life में तो पहला प्यार नहीं कहूंगा पर पहला क्या कहें first fight उसके बाद भी मैंने बहुत जगड़े किया है Madison Square Garden से लेके we'll come to that पर वो